झारखंड से जिला Solan में मेहनत मजदूरी करने पहुँचे एक युवा के दांतों में गजब की ताकत है, जिसे देखकर स्थानीय लोग भी दांतों तले उंगली दबाने को विवश हो जाते हैं। झारखंड के जिला गुमला के गाँव मोकटा के एक 22 वर्षीय युवा रामजय 50 किलोग्राम का सीमेंट का बैग आसानी से अपने दांतों से उठाते हैं। युवक की इस प्रतिभा को देखकर स्थानीय लोग भी उनकी प्रशंसा कर रहे हैं। जिला Solan के उपमंडल कसौली के तहत पड़ने वाली ग्राम पंचायत गांगुड़ी के अंतर्गत आने वाले गाँव खजरेट में बृजलाल ठेकेदार के पास झारखंड का रामजय मजदूरी करता है। रामजय सीमेंट से भरी बोरी को दांतों से एक ही झटके में यूँ उठा लेता है जैसे उसके लिए ये सीमेंट की बोरी न होकर कोई हल्का फुल्का लिफाफा हो। रामजय की इस प्रतिभा को देखकर हर कोई हैरत में पड़ जाता है कि इसके दांतों में इतनी ताकत है। 22 वर्षीय रामजय से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने बताया कि वो बचपन की शरारतों के दौरान ही ये हुनर सीख गया। पहले घर पर जो एक दो किलो के सामान का बैग था, वो हाथ लगाए बिना दांतों से उठाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचा देता था। थोड़ा बड़ा हुआ तो 10 किलोग्राम वजनी आटे की थैली को वो अपने दांतों से उठाने लगा। इसके पश्चात वो भार को थोड़ा थोड़ा बढ़ाता गया और अब वो सीमेंट की बोरी को भी आसानी से उठा लेता है। ये रोचक बात है कि 50 किलो की सीमेंट की बोरी उठाने वाला युवक रामजय ने अपने गाँव में कभी पेस्ट और ब्रश तक यूज नहीं किया। वो दातुन से ही अपने दांतों को मजबूती प्रदान करता है। रामजय ने बताया कि गाँव में हमेशा करंज की दातुन का इस्तेमाल करता है।
मेरा नाम है रामजय, मैं झारखंड की रहने वाली, हिमाचल काम करने आया हूँ। मैं सीमेंट की काटा चार पाँच सौ पाँच साल हो गए दांतों से उठाते हुए।
Bureau report, city channel, Solan.